Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम करेंगे अपना जो आज एग्ज़ाम हुआ Assistant Compiler का। तो एक स्टूडेंट ने मुझे रिव्यू दिया, तो मैं पहले कहूँगा कि मुझे बच्चों से एक बहुत ही एक, एक अच्छी बात नहीं है, मेरे लिए नहीं है, बट मैं तो चलो माँगता हूँ क्योंकि मुझे बच्चों की हेल्प के लिए चाहिए होती है। और कल किसी भी बच्चे ने हमें रिव्यू नहीं दिया एग्ज़ाम का, मैं आपको पहले बता देता हूँ। और कल वाली आपको वीडियो भी नहीं दिखेगी जो कि आपकी ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर वाली। तो रिव्यू नहीं देने की वजह ये तो मुझे नहीं पता, बट आज किसी बच्चे ने मुझे रिव्यू दिया, पर उसने मेरे को बोला कि सर मैंने आज एग्ज़ाम नहीं दिया, पर मैंने कहीं से भी एडजस्ट करके आपको क्वेश्चन लिए। तो उस स्टूडेंट की हिम्मत देखो, जो बच्चे एग्ज़ाम देख के आते हैं उनकी भी हिम्मत देखो, और जो बच्चे एग्ज़ाम नहीं देते हैं उनकी भी आप हिम्मत देख सकते हो, ठीक है। तो कोई बात नहीं इस चीज़ के लिए, जब मेरे पास ऐसे मटेरियल होगा तभी मैं आपके लिए एनालिसिस वीडियो लेके आ सकता हूँ, अदरवाइज़ मैं अपने से कोई क्वेश्चन लेके नहीं आ सकता हूँ। आज भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं हमारे साथ, एक एक को डिस्कशन करेंगे विद आंसर के साथ। आपने हमारे साथ बने रहना है jkpractice के साथ। अगर आपने अभी तक भी हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं जो हमने करवाई थी, आज भी आज बैटलैंड के ऊपर क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, तो प्रीवियस वीडियो कहने का मतलब ये है कि जो आपको ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी सेकेंड डेज़ को ये दो वीडियोस एनालिसिस हुई हैं Assistant Compiler की। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका playlist भी मिल जाएगा, हमने एक playlist बना लिया है Assistant Compiler का, तो उस पर विजिट करके आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, उस पर देख सकते हो हमारी वीडियोस, ठीक है। तो चलिए, और एक चीज़ और, आज हमने अपनी जो टू हंड्रेड एम सी क्यूज़ की सीरीज़ थी वो कंप्लीट कर ली, और उसका जो पी डी एफ था जे एंड के की generalknowledge, उसमें दो सौ एम सी क्यूज़ हैं हमारे जे एंड के के। तो अगर आपने अभी तक वो डाउनलोड नहीं किए हैं तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करो, वहाँ से उसको डाउनलोड कर लो। jkpractice Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, फेसबुक पेज को हमारे ज़रूर लाइक करो, और वहाँ पे भी आपको वीडियोस मिलेंगी अब आज के बाद, वहाँ से भी हमारी दो तीन वीडियो हमारी वहाँ पे भी अपलोड हैं। तो सेम जो फेसबुक पे होती हैं वही आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो चलिए मैं चलूँगा क्वेश्चन की तरफ, क्योंकि आज का थोड़ा लेक्चर लंबा भी हो सकता है, क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा हैं। और गाइस एक जो क्वेश्चन था हमारा, जो हमारी पीडीएफ थी, उसमें जो वन ट्वेंटी फिफ्थ जो क्वेश्चन है कि बंगुस अवाम मेला, बंगुस जो अवाम मेला होता है जम्मू कश्मीर की कौन सी यूनि डिस्ट्रिक्ट में होता है, तो ये होता है आपका कुपवाड़ा, कुपवाड़ा में। इसको मैंने सोचा था कि इसको मैं करूँगा, कुपवाड़ा करूँगा, तो ये कुलगाम पे ही क्लिक होके रह गया, ठीक है। तो ये कुलगाम पे ही क्लिक होके रह गया। अगर आप वीडियो लेक्चर देखोगे तो मुझे वहाँ पे आपको कुपवाड़ा ही मिलेगा, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है सिर्फ एक ही मिस्टेक है, बाकी बच्चे बोल रहे थे कि लैंड ऑफ स्प्रिंग बोला जाता है बुडगाम को, तो बुडगाम को नहीं बोला जाता, मैं आपको पहले बता दूँ, क्योंकि मोस्टली जो आपको स्प्रिंग्स हैं वो आपको अनंतनाग में ही देखने को मिलेंगे, ठीक है, जितने भी स्प्रिंग्स हैं, ठीक है। आप सर्च करके देख सकते हो, गूगल कर लो, आपके पास फ़ोन है। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये है आज के कुछ क्वेश्चंस। मैं आपको बता दूं कि founder of All India Muslim League, Muslim League के जो फाउंडर थे वो कौन थे, जिसको पता है वो जल्दी से कमेंट करेगा। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जल्दी से कमेंट करो, लाइव सेशन जो चल रहा है आपका, इससे आप कमेंट कर सकते हो, हमें भी पता चलेगा कि बच्चों को कितना आता है, ठीक है। सबसे पहले 1906 में इसकी अगर मैं बात करूं, पेन का कलर नहीं सेट हो रहा है, 1906 में इसकी स्थापना हुई थी, ये सभी को पता है। अब इसके फाउंडर कौन थे? इसके एक फाउंडर जो थे वो थे आपके खवाजा, खवाजा, खवाजा सलीमुल्ला, सलीम उल्ला, ठीक है, ख्वाजा सलीमुल्ला इसके फाउंडर थे, ठीक है। उसके बाद है कि वंदे मातरम जो था वो फाउंड किसके द्वारा किया गया था। जल्दी से इसका भी आंसर मार्क करो, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी आंसर बताऊंगा, क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी भी हो सकती है, ठीक है। तो इसका जो राइट ऑप्शन था वो था आपका बंकिम, क्योंकि 9 बजे मुझे वीडियो देनी है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, ठीक है, चट्टोपाध्याय इसका राइट ऑप्शन था, ठीक है। उसके बाद था कि democracy is a government of the people, by the people and for the people, ये किसने, किसके द्वारा ये कहा गया था, ये आपको सभी को पता होना चाहिए गाइस। इस ऐसी छोटी चीज़ें जो हमने एक वीडियो बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो उसको ज़रूर सर्च कर लें, ठीक है। Slogan, slogan, uh, freedom, uh, freedom movement slogan by JK practice करें तो आपको हमारी वीडियोस मिल जाएंगी, ठीक है। वह ये किसके द्वारा ये दिया गया था, by the people for the people ये वाला, तो ये दिया गया था आपका अब्राहम लिंकन द्वारा, ठीक है, अब्राहम लिंकन द्वारा इसको दिया गया था, ठीक है। स्पेलिंग अगर मैं बात करूं, A B R A H A M, Abraham Lincoln, ठीक है, ये इसके स्पेलिंग थे। उसके बाद पूछा गया था कि लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन थी, जे एन के, कौन सी है जे एन के में। देखिए यूटी यहाँ पे नहीं लिखा है, तो अब अगर ऑप्शन में देखो मैं कुछ कह नहीं सकता, क्योंकि Jkssb का नेशनल पार्क वाला भी लफड़ा बहुत स-, अ, सेवन उन्होंने नेशनल पार्क का बोल दिया है, तो सेवन कहाँ से लाने भाई, चार सारे हैं जे एन के यूटी में। अगर मैं स्टेट की बात करता तो फाइव थे, हेमिस भी था, बच्चे आज भी फाइव बोलते हैं। देखो आप अपनी पढ़ाई पे देखो कि आप पढ़ क्या रहे हो, हेमिस तो आपका लद्दाख में है ना, जे एन के में तो नहीं है। गूगल भी आपको फाइव दिखा रहा है, इस चीज़ पे बात होनी चाहिए।
लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करूँ तो मैंने बताया था अवेरा अरू है, ठीक है, अवेरा अरू है। अगर जिस टाइम स्टेट थी तो उस टाइम आपकी काराकोरम वाली थी। बच्चों ने आंसर कमेंट में बोला है कि जो पीडीएफ हमने प्रोवाइड की है कि जो टोटल वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो हमारी ट्वेल्व है यूटी में। तो दोस्तों वो ट्वेल्व नहीं है, हमारी थर्टीन है। और भी छोटी बहुत सारी हैं जो मैंने नोट्स में आपको करवाई थी, आपको याद होगा, देख लेना फना पार्ट टू हमारा जे एंड के का JK practice के ऊपर, तो वो आपको पता चल जाएगा। लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है जे एंड के में? अगर मैं बात करूँ कि अगर फाइव की स्टेट की अगर मैं बात करूँ तो हेमिस, ठीक है। अगर ऐसे बात करूँ तो मैंने बोला भी था किश्तवाड़ वाला आपका, किश्तवाड़ नेशनल पार्क, ठीक है। उसके बाद लैंग्वेज फ्रांस ऑफ सिक्किम, ये कौन सी लैंग्वेज, लिंगुआ फ्रांसिस ऑफ सिक्किम की, तो वहाँ पे जो लैंग्वेज है इनकी वो नेपाली के नाम से है कुछ, ठीक है। ऑफिशियल करेंसी क्या है स्वीडन की? स्वीडन की जो ऑफिशियल करेंसी है वो है आपकी कोरोना। ये वो वाला कोरोना नहीं है के आर ओ एन ई, ठीक है। स्वीडन कोरोना भी बोला जाता है इसको, ऐसे भी कोरोना भी कहा जाता है, ठीक है। अब चलेंगे कुछ क्वेश्चन की तरफ। अब ये किसी स्टूडेंट ने मुझे भेजी है, सो गाइस ये मुझे नहीं पता उसने कहाँ से भेजी है, तो जैसे उसने भेजी थी मैं वैसे ही यहाँ पे लेके आ गया हूँ आपके लिए, ठीक है। तो सबसे पहले बोला गया कि डेमोक्रे-, डायरेक्ट डेमोक्रेसी के रिलेटेड आप क्वेश्चन आया था, ये नहीं पता अब कैसा आया था कैसा नहीं आया था। अब क्वेश्चन था कि, अ, आपका elementary, elementary education in which article, elementary जो एजुकेशन है वो कौन से आर्टिकल में है। अगर मैं बात करूँ तो वो दोस्तों आपकी है आर्टिकल, आपको पता होना चाहिए, तो वो आपका जो आर्टिकल है ट्वेंटी वन सबसेक्शन ए, ठीक है, उसमें ये चीज़ मेंशन है। उसके बाद पूछा है कि लैंग्वेज है उसका कौन सा शेड्यूल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। अगर मैं बात करूँ लैंग्वेज की तो आपका एट्थ शेड्यूल है। कौन सा शेड्यूल है? एट्थ शेड्यूल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। ये क्वेश्चन आया था। ऑफिशियल लैंग्वेज पूछी गई है कि यहाँ की क्या थी। अगर मैं बात करूँ कि ऑफिशियल लैंग्वेज यूएन की यानी कि यूनाइटेड स्टेट की, तो दोस्तों इसमें आपको छः लैंग्वेज है इनकी, सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज है। अब मुझे नहीं पूछा कैसे पूछा गया था क्वेश्चन, ये नहीं पता, अगर आप गूगल करोगे तो आपको यही मिलेगा। एक तो अरबिक है, चाइनीज़ है इनकी, इंग्लिश, फ्रेंच। अब क्वेश्चन किस तरह से आया था ये नहीं पता कि ऐसे पूछा था कि कितनी सारी इनकी लैंग्वेज हैं, और स्पेनिश, ठीक है, ये स्पेनिश, ये इतनी इनकी लैंग्वेज थी, ठीक है। उसके बाद था कि I N S की फॉर्म कब हुई, यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो फॉर्मेशन थी वो कब हुई, तो ये आप सभी को पता है, ये हुई थी सर एटी एटी फाइव में। उस टाइम के वाइसराय कौन थे, जल्दी से कमेंट करो। उन्नीस सौ नौ में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन हुआ, ये हुआ कहाँ पे था? लाहौर में हुआ था, याद रखना। और उस टाइम के प्रेसिडेंट कौन थे, ये चीज़ मैंने कल परसों जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था मैंने भी वहाँ पे बताई थी। तो अगर आपने वो फाइव हंड्रेड वाली एम सी क्यूज़ अभी तक आपने वो भी डाउनलोड नहीं की है हमारे चैनल से, वो है तो वैसे किसी ऐप की है वो, तो आप उसको भी इजीली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। उसमें फ्रीडम स्ट्रगल एफ ए वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे वो थे आपके मदन मोहन मालवीय, मालवीय, ठीक है, ये थे मोह-, मदन मोहन मालवीय थे। और अगर मैं बात करूं कि दिल्ली चलो, दोस्तों ये स्लोगन वाले दो क्वेश्चन हमारे वहाँ से आ चुके हैं, ठीक है। दिल्ली चलो का जो स्लोगन था वो किसके द्वारा अगर मैं बात करूँ तो दिया गया था, वो आपको सबको पता होना चाहिए। तो वो दिया गया था आपके नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा, सुभाष चंद्र द्वारा ये दिया गया था, ठीक है। तो उसके बाद क्वेश्चन था कि आपका, अ, 1939 I N C session who replace Bose as president. तो देखिए इस तरह का क्वेश्चन अब मुझे पूरा क्लियर नहीं हुआ ये, तो इसका जो राइट ऑप्शन मुझे मिला है वो, अ, वो मिला है आपका कि पाटवी, पाटवी कुछ ऐसे था, और सीता रमैया, सीता रमैया द्वारा, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। Tipu Sultan dead in, in whose period, किस पीरियड में वो उसकी डेथ हुई थी? तो सर दोस्तों जो टीपू सुल्तान था इसकी जो डेथ हुई थी वो हुई थी आपकी फोर्थ मई 1799 में, जो आपकी फोर्थ मैसूर वार चल रही थी, मैसूर वार। जब हिस्ट्री पढ़ोगे, पढ़ी होगी आपने तो उसमें आपको पता होगा। बोला गया कि मुस्लिम लीग की फॉर्म कब हुई थी, तो ये आपकी 1906 में हुई थी, सॉरी छः में हुई थी, ठीक है। उसके बाद which British was burn down alive during 1857, किस ब्रिटिशर्स को ला कर दिया गया था 1850 रिवॉल्ट जो हुआ था, तो वो था आपका, उसका नाम था अशगारी बेगम। अगर ऑप्शन में था तो बताएं, अशगारी, अशगारी, ठीक है, ठीक है, अशगारी बेगम। उसके बाद था कि आत्मीय सभा के फाउंडर कौन थे। दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिया था Jkssb ने आज। देखिए हिस्ट्री के 11 क्वेश्चन यानी कि टोटल तो 15 होने थे, बच्चों ने पूरा मतलब कि लेके आए। आत्मीयता सभा के जो फाउंडर थे वो थे आपके राजा, राजा राममोहन रॉय, राममोहन रॉय थे, ठीक है। दोस्तों अगर इन क्वेश्चन को मैं लिखता फिर वो अपनी पीडीएफ में डालता तो काफ़ी वक्त हो जाता, तो 8040 में, ठीक है, काफ़ी वक्त हो जाता, ठीक है। उसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो विडो रीमैरिज जो एक्ट था वो किस ईयर में इसका एक्ट को पास किया गया, लॉन्च किया, वो किया गया था 1856। और किसने किया था जल्दी से बताएं। जलियांवाला बाग था वो हत्याकांड कब हुआ था ये आप सभी को पता है, 1919 में 13 अप्रैल को। और ये किस सिटी में हुआ क्वेश्चन ये पूछा गया था, वो आपका अमृतसर सिटी में हुआ था, ठीक है, अमृतसर में हुआ था। उसके बाद Nehru report in which year, तो सर जो नेहरू रिपोर्ट थी वो 1929 में थी, 28 में थी, 29 में, कमेंट करें, ठीक है। इसका आंसर मैं लिखना भूल गया हूँ।
चलिए उसके बाद है कि साइंटिफिक नेम क्या था सैफरन का। सैफरन का ये आप सभी को पता होना चाहिए, अगर जे एंड के रिलेटेड पढ़ रहे हो तो आप इन चीज़ों को पता होना चाहिए, ठीक है। साइंटिफिक नेम की अगर मैं बात करूं, देख लो जो असिस्टेंट का स्टॉक असिस्टेंट वाले हैं, ज्योग्राफी किस तरह से आनी है आपको। साइंटिफिक नेम क्या है सैफरन का, वो है आपका सक्रोस सॉरी स्रोकस सैटिवस, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन था। उसके बाद longest, uh, road connecting Jammu and Srinagar, कौन सा लंबा सा ये रोड है, टनल है जो कनेक्ट करता है, तो आपको पता है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, ठीक है। एक्स सेतु की एग्जांपल मांग रहा है, हाँ तो बता दो इसको जल्दी से, एक्स सेतु कौन से होते हैं, इन सेतु और एक्स सेतु कौन कौन से होते हैं, ये आपको भी पता होना चाहिए इस चीज़ के बारे में, क्योंकि चीज़ें बोटेनिकल गार्डन, मैं वैसे सोच रहा था ये एक्स सेतु यहाँ से कैसे आ गया, क्योंकि ये तो सिलेबस में था ही नहीं इनके, फिर देखा नहीं ज्योग्राफी में तो उनको पढ़ना ही है। इसमें आपका आता है बोटेनिकल गार्डन, आई पेनम नहीं चल रहा है, बोटेनिकल गार्डन फिंगर्स के साथ ऐसा ऐसा टेढ़ा टेढ़ा लिखा जाता है, पेन के साथ अच्छा लिखा जाता है। बोटेनिकल गार्डन, जूलॉजिकल गार्डन, ठीक है, ऐसे नहीं समझा जाएगा आपको, एक मिनट, ठीक है, कनेक्टिंग। तो ये एक्स सेतु की मैंने एग्जांपल बताई आपको, बोटेनिकल गार्डन होगी, जूलॉजिकल पार्क होगी, सीड बैंक्स हो गए और भी बहुत सारी, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये था कि Cape of Good Hope discovered by, जो कैप ऑफ गुड होप थी वो किसके द्वारा फाउंड की गई थी, वो की गई थी, आप सभी को पता होना चाहिए, पेन नहीं चल रहा है गाइस, वो की गई थी आपके, आ, ये कुछ उनका नाम था बर्टोलोम्यू दियास, ठीक है, B A R T O Bartholomew Dias. तो पिछली बार जब मैंने ये वीडियो बनाई थी तो बच्चों ने बोला कि आंसर नहीं देने, फिर बाद में बच्चे आए कि सर आप आंसर दे ही दो, साउथ अफ्रीका में, ठीक है, साउथ अफ्रीका में ये था। और उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Kokborok official language in which state, ज़रा अगर आपको पता है तो इसका आंसर बताइए, कौन सी स्टेट में ये थी, तो ये थी आपकी त्रिपुरा, त्रिपुरा की है, ठीक है, त्रिपुरा की है। Father of Indian space programme किसको बोला जाता है, ज़रा कमेंट करें इसका आंसर जल्दी से बताएगा इस, किसको बोला जाता है father of Indian space programme, तो ये बोला जाता है विक्रम साराभाई को। किसको, विक्रम सारा बाई को, ठीक है। उसके बाद था कि फादर ऑफ इंडियन ये हो गया। बुकर प्राइज है 2021 विच नोवेल, किस नोवेल के साथ था ये नोवेल जो था द प्रॉमिस, उसके साथ था, ठीक है। सरदार सरोवर डैम है वो किस रिवर पर है, जरा ये भी कमेंट करके बताएँ मुझे जल्दी से, क्योंकि इस नहीं आता मुझे ये आंसर। देखिए ये दो क्वेश्चन जो इन्होंने दिए हैं ना यहाँ पे, इसको ध्यान से अगर आप देखो, सरदार सरोवर और जोग फॉल्स वाला है। जब मैंने पॉलिटिकल एंड फिजिकल डिवीज़न पढ़ाई थी इंडिया के एम सी क्यूज़ की, जो एक बुक लॉन्च की थी ई बुक, जैसे मैंने जे एन के की की, तो उसमें मैंने ये चीज़ें करवाई हुई थी, ठीक है। उसमें 200 में भी एम सी क्यूज़ होंगे, हाँ 200 ही थे, उसमें ये मैंने क्वेश्चन करवाए थे। तो सरदार सरोवर जो डैम है वो है आपका नर्मदा पे, और ये जो जोग फॉल की बात करता है ये शरावती रिवर के ऊपर है, ठीक है। और शरावती रिवर कौन सी, अ, डिस-, अ, स्टेट में है, तो इसका भी आंसर मुझे बताएँ। तो ये जी डी पी एम पी वाले आप ये खुद देख लेना इनको सर्च करके। अब हम आते हैं जे एन के के ऊपर। तो गाइस इस क्वेश्चन की मुझे थोड़ी क्लियरिटी नहीं हुई कि Dal lake water basin division, इसकी डिवीज़न क्या क्या है कुछ समझ नहीं आया। देखिए जो प्रताप के नाल है, या क्वेश्चन आधा अधूरा है ये प्रताप जो कैनाल है, मैंने जो आपको जे एन के इकॉनमी की पीडीएफ सेंड की थी, अब भी खोलो उसको देखो ये क्वेश्चन वहाँ पे बनता है कि नहीं बनता है। तो सर बिल्कुल बनता है। कौन सी रिवर? सर चेनाब रिवर, ठीक है। जे एन के के मैक्सिमम क्वेश्चन आ रहे हैं। दुलहस्ती अभी करवाया था थोड़े दिन पहले। दुलहस्ती हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट्स किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये आपका किश्तवाड़ में है। रिवर कौन सी है? सर चेनाब है। Okay, district having most forest area, जिस कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जो कि जहाँ पे मोस्ट फॉरेस्ट एरिया है, ज़रा जल्दी से बताएँ। देखिए गूगल अगर आप करोगे तो एक मिलेगी आपको अनंतनाग और दूसरी मिलेगी आपको डोडा, ठीक है। तो अनंतनाग अगर मैं फॉरेस्ट वो मैंने एक रिकॉर्ड देखा उनका, तो 2011 के सेंसर में अनंतनाग दिखाता है। शेषनाग लेक है जो को, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपको पता है कि जो, अ, अमरनाथ जाते हैं जब, तो ये पहलगाम रूट में आती है। तो मैं आपको बता दूँ कि ये आपके अनंतनाग में है, ठीक है। हाईगम वेटलैंड के ऊपर, इसके बारे में मैं कुछ नहीं बताने वाला क्योंकि मैंने इस पर लेक्चर दिया हुआ है, आप देखो देखो। Mughal gardens around which lake, Mughal जो गार्डन है वो अराउंड है किस लेक के अराउंड है, तो क्या वो मुगल जो गार्डन्स हैं ये आपके डल लेक के अराउंड है। Which chapter deals with the elections in Panchayati Raj act, ये अभी अब तक हमने नहीं पढ़ाया गाइस, इसको आप खुद देख लें। ट्रीटी ऑफ अमृतसर कब हुई थी और किस किस के बीच में हुई थी? दो ट्रीटी की हुई थी, तो ये आपके गुलाब सिंह और उनके बीच हुई थी, ब्रिटिश के बीच में। L G U T J K point under which article, L G जो होगा जो तो देखिए क्वेश्चन के रिलेटेड नहीं है, यहाँ तो ये है कि जो एलजी को यूटी में अपॉइंट किया जाएगा वो किस अंडर आर्टिकल के तहत अपॉइंट किया जाएगा, ऐसा क्वेश्चन होगा। तो वेटलैंड आया था कि जम्मू पे, जम्मू के वेटलैंड के ऊपर कैसा क्वेश्चन आया था ये हमें क्लियरिटी नहीं है। सो गाइस ये था आज के वीडियो का एनालिसिस। तो होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर देना गाइस, अगर करना होगा आपका मन हो तो। बाकी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम को ज्वाइन करने के बाद वो पीडीएफ आप ज़रूर डाउनलोड कर लो, क्योंकि बाद में आपने बोलना है कि सर पीडीएफ दो, और बाद बाद में वो शायद डिलीट भी हो सकती है, तो उसको डाउनलोड करके शेयर कर दो फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। Two hundred two fifty M C Qs हैं उसमें, मैं अगर बात करूँ तो total two fifty M C Qs है, वो पूरे जे एंड के के साथ रिलेटेड है आपके, ठीक है, जे एंड के के साथ ही रिलेट करते हैं। और जिनका कल एग्ज़ाम है उनको ऑल द बेस्ट, और हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लें और हमें फीडबैक अपने जो एग्ज़ाम का रिव्यू होगा वो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें, ठीक है। So okay guys, bye bye, take care. इस वीडियो में बस इतना ही रखेंगे। Good night to all of you and have sweet dreams. God bless you.